हेलो फैमिली, नमस्कार। एक बार फिर से हाजिर हो गई है आप सबकी फ्रेंड रेशु एक हेल्पफुल वीडियो लेकर। माँ बनना हर महिला के लिए बहुत ही खूबसूरत पल होता है, लेकिन प्रेगनेंसी के टाइम पे बहुत सी महिलाओं को शारीरिक और मानसिक कई तरीके की परेशानियों का सामना करना पड़ता है और प्रेगनेंसी के समय पे महिलाओं के शरीर में बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं, जिनमें से कुछ चेंजेस तो बिल्कुल नॉर्मल होते हैं, जिनमें आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन कुछ ऐसे चेंजेस होते हैं जो आपको संकेत देते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी में दिक्कत है, मतलब आपकी Unhealthy Pregnancy है, प्रेगनेंसी में कोई प्रॉब्लम हो रही है। तो फ्रेंड्स, वो कौन से ऐसे संकेत हैं जिससे आप समय से पहले जान सकती हैं कि आपकी प्रेगनेंसी में कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है और आप डॉक्टर से सलाह ले सकती हैं, डॉक्टर से समय पर अपना इलाज, अपना चेकअप करवा सकती हैं, जिससे कि फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम आपके बच्चे को और आपको ना हो। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को जरूर SCRIBE कर लीजिए, पास में जो घंटे है उसको दबा के ऑल पर क्लिक जरूर कीजिएगा और ये वीडियो अपने फ्रेंड्स फैमिली में जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं उनको भी शेयर कीजिएगा, जिससे उनको भी हेल्प अपनी प्रेगनेंसी में मिल सके। और हमारा baby care channel भी है, उसको SCRIBE करना भी बिल्कुल ना भूलें। चैनल का लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो। सबसे पहला सिम्टम है बहुत ज्यादा उल्टियां होना। जैसे कि फ्रेंड, थोड़ी बड़ी उल्टियां तो 100 में से 50% महिलाओं को होती ही होती है शुरुआती प्रेगनेंसी में। जैसे कि दिन में 2 बार 3 बार उल्टी हो गई गैप गैप से, जैसे कि सुबह हो गई, दोपहर में हो गई, शाम को हो गई, ऐसे 3-4 उल्टियां हो जाती हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आपको कंटिन्यू उल्टियां हो रही हैं, बिल्कुल रुकी नहीं रही हैं, एक बार में 4 बार से ज्यादा अगर आपको उल्टियां हो रही हैं तो ये ज्यादा उल्टी होने का ही मतलब होता है। ज्यादा उल्टी होना बिल्कुल ठीक नहीं होता है। अगर आपको प्रेगनेंसी में अपनी ज्यादा उल्टियां हो रही हैं तो आपको अपने डॉक्टर से तुरंत मिलना चाहिए, डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा उल्टियां होने से आपको दिक्कत हो सकती है, आपको डिहाइड्रेशन हो सकता है। डिहाइड्रेशन होने से मतलब शरीर में पानी की कमी होने से गर्भ में बच्चे के जो चारों तरफ पानी होता है, एमनियोटिक फ्लूइड जिसको बोला जाता है, उसमें भी कमी आ सकती है। इसीलिए ज़्यादा उल्टियां होने पर तुरंत डॉक्टर से मिलें। दूसरा सिम्टम है फ्रेंड्स ब्लीडिंग। ब्लीडिंग पूरी प्रेगनेंसी आपको कभी भी हो खतरनाक होती है, इसीलिए पूरी प्रेगनेंसी कभी भी आपको ब्लीडिंग दिखती है या स्पॉटिंग दिखती है, मतलब खून के धब्बे आपको दिखते हैं अपनी पैंटी पर, तो भी आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए।
शुरुआती महीनों में एक से चार महीने में ये मिसकैरेज का सिम्टम होता है। इसके बाद पाँच से सात आठ महीने में ये प्री मेच्योर डिलीवरी का सिम्टम होता है और नौवें महीने में ये डिलीवरी का सिम्टम होता है। कभी भी कुल मिला के आपको ब्लीडिंग नजर आए, स्पॉटिंग नजर आए, आप तुरंत डॉक्टर से मिलें, क्योंकि शायद प्रेगनेंसी में आपके कोई दिक्कत है या नौवें महीने में नजर आए, मतलब आपका बच्चा अब जल्द ही आपके पास आने वाला है, तो बिना देरी किए हुए आप तुरंत डॉक्टर से जाके मिलें। तीसरा सिम्टम है फ्रेंड्स हाई फीवर, मतलब तेज बुखार। जैसे कि फ्रेंड्स प्रेगनेंसी में फीवर होना बिल्कुल अच्छा नहीं माना जाता है। ये क्या करता है कि सीधा आपके घर में बच्चे पर असर डालता है। अगर आपको आपकी प्रेगनेंसी में एक सौ एक तक फीवर है तो ये बहुत ज़्यादा रिस्की होता है, बहुत डेंजर होता है। प्रेगनेंसी में बार बार फीवर होने से बच्चे के चारों तरफ जो पानी होता है उसमें तो कमी आने ही लगती है, साथ में बच्चे की हेल्थ पर भी उससे फर्क पड़ता है। इसीलिए आपको कभी भी लगे कि आपको तेज बुखार है, साथ में जोड़ों में दर्द हो रहा है, स्किन पर आपके लाल लाल दाने हो गए हैं, तो ये इन्फेक्शन का लक्षण होता है। मतलब आपको किसी तरीके के इन्फेक्शन ने जकड़ लिया है। वैसे भी जो फीवर वगैरह होते हैं, सर्दी जुकाम होता है, वो इन्फेक्शन की वजह से ही होता है। तो फीवर होने पर या बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी होने पर, लाल लाल दाने शरीर पर नजर आने पर, जोड़ों में दर्द होने पर आपको तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। ये बहुत ही डेंजर सिम्टम होते हैं, आपकी प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम खड़ी कर सकते हैं। इसीलिए इन चीज़ों को हल्के में बिल्कुल ना लें। जब भी ऐसा कुछ नजर आए तुरंत जाके डॉक्टर से आपको मिलना चाहिए और डॉक्टर को क्लियरली सब कुछ बताना चाहिए, मतलब कि डॉक्टर से अपने कोई भी प्रॉब्लम नहीं छुपानी है आपको। चौथा सिम्टम है प्राइवेट पार्ट में खुजली और बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज होना। जो डिस्चार्ज है उसकी गंदी सी स्मेल आपको फील हो रही है, तो ये इन्फेक्शन के लक्षण होते हैं। मतलब आपके प्राइवेट पार्ट में इन्फेक्शन हो गया है और प्राइवेट पार्ट का इन्फेक्शन बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होता है। ये सीधा बच्चे पर अटैक करता है, बच्चे तक जल्दी पहुंचता है। इसीलिए आपको कोई भी लापरवाही ऐसे में नहीं करनी चाहिए। अगर आपको कभी भी ऐसे सिम्टम नजर आए कि जब आप यूरिन पास कर रहे हैं तो आपको जलन हो रही है, पेट के निचले हिस्से में दर्द हो रहा है, साथ में आपको जो डिस्चार्ज हो रहा है वो बिल्कुल बदबूदार है, उसमें गंदी सी स्मेल आ रही है, या फिर आपके प्राइवेट पार्ट के आसपास लाल लाल दाने हो गए हैं, चकत्ते हो गए हैं, आपको बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है, तो आप तुरंत जाके डॉक्टर से मिले। हो सकता है आपको यूटीआई हो गया हो। यूटीआई मतलब कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, मतलब यूरिन इन्फेक्शन आपको हो गया हो। इसीलिए आप तुरंत जाके डॉक्टर से मिलें, क्योंकि ये इन्फेक्शन बच्चे के लिए खतरनाक होता है। पांचवा सिम्टम है सिर में तेज दर्द होना। कभी भी आपको प्रेगनेंसी में नजर आ रहा है, कभी भी आपको लग रहा है कि आपके सिर में काफी तेज पेन हो रहा है, बर्दाश्त से मतलब ज्यादा ही हो रहा है, आप उसको बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको सबसे पहले तो ये करना है कि खुद से कोई भी मेडिसिन आपको नहीं लेनी है। प्रेगनेंसी एक ऐसा टाइम होता है जब आप छोटी से छोटी तकलीफ की जो मेडिसिन है वो आपको डॉक्टर से ही लेनी चाहिए। अपने आप से कोई भी मेडिसिन प्रेगनेंसी में आपको गलती से भी नहीं लेनी चाहिए। जो डॉक्टर आपको लिख के दे, जो डॉक्टर बोले कि हाँ ये मेडिसिन आप लो, वही आपको लेना चाहिए। तो आपको कोई भी दिक्कत हो प्रेगनेंसी में, सिर में दर्द, जोड़ों में दर्द, कोई भी परेशानी हो, बुखार, सर्दी, जुकाम, खांसी, जो भी मेडिसिन लें डॉक्टर से पूछ के ही लें। तो आपको जब भी लगे कि आपके सिर में बहुत तेज़ दर्द है, आप तुरंत डॉक्टर को जाके दिखाएं कि ये भी एक सीरियस प्रॉब्लम होती है प्रेगनेंसी में, इसको इग्नोर आप ना करें, मतलब अनदेखा इसको ना करें। तो फ्रेंड्स, ये ऐसे पांच लक्षण हैं जो अगर आपको नजर आते हैं अपनी प्रेगनेंसी में तो बिना देरी किए हुए आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए और सब कुछ डॉक्टर को बताना चाहिए। चलिए मिलती हूँ अब आपसे अगले वीडियो में। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो एक लाइक जरूर करें, चैनल को SCRIBE करें, पास में जो घंटी है उसको भी दबा लें। तो ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी फैमिली को भी खुश रखिए और अपना ध्यान रखिए और अपने घर में बच्चे का भी ध्यान रखिए। Bye bye, thank you.